हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग द बार्बर शॉप यानी कि नाई की दुकान के बारे में लिखने जा रहे हैं। और दोस्तों बेसिक लेवल के सेंटेंसेस होंगे, तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा यदि आप बेसिक लर्नर हैं। और यदि आप एडवांस्ड लर्नर हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे, उस पर क्लिक कीजिए और सभी एडवांस्ड Translation को जरूर देखिए। हम सभी नाई की दुकान जाते हैं। हम सभी नाई की दुकान जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर है जाते हैं, यानी कि सेंटेंस के अंत में ता है, ते है, ती है रहता है, तो हम लोग समझ जाते हैं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में है। इसमें subject plus verb plus object का यूज करते हैं। यदि subject third person singular number he she it या कोई एक व्यक्ति या वस्तु का नाम रहता है तो वर्ब में एस या ई एस ऐड कर देते हैं। चूंकि यहाँ पर सब्जेक्ट हम है यानी कि वी, जो कि फर्स्ट पर्सन है, तो इसके साथ वर्ब में एस या ई एस ऐड नहीं करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर सभी है तो इसके लिए ऑल लिख देंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे we all go to a barber shop. We all go to a barber shop. बाजार में नाई की कई दुकानें हैं। बाजार में नाई की कई दुकानें हैं। तो दोस्तों सबसे पहले लिखेंगे कई दुकानें हैं, और इसे देयर से शुरू करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं मिल रहा है। जैसे मान लीजिए कई लड़के हैं, देयर आर मेनी बॉयज, तो कई दुकानें हैं, देयर आर मेनी शॉप्स। तो यहाँ पर लिखेंगे देयर आर मेनी, और यहाँ पर है दोस्तों नाई की यानी कि बार्बर्स या फिर बार्बर शॉप्स भी आप लिख सकते हैं directly, in the market. There are many barber shops in the market. दोस्तों इसे मार्केट भी पढ़ा जाता है, एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन मार्केट ही होता है। एक दुकान मेरे घर के पास है।
एक दुकान मेरे घर के पास है, तो दोस्तों के पास इसके लिए नियर लिखेंगे। तो आप यहां पर लिख सकते हैं one shop is near my house. दोस्तों इसे शॉप पढ़ेंगे, शॉप, सोप नहीं पढ़ेंगे। मैं वहां पैदल जाता हूं। मैं वहां पैदल जाता हूं। दोस्तों पैदल जाना यानी कि go on foot, I go there on foot. मैं वहां पैदल जाता हूं। यह एक छोटा दुकान है, तो यहां पर लिखेंगे it is a small shop. It is a small shop. दुकान के बाहर एक बड़ा बोर्ड टंगा हुआ रहता है। दुकान के बाहर एक बड़ा बोर्ड टंगा हुआ रहता है। तो दोस्तों इसे भी सिंपल प्रेजेंट टेंस में लिख सकते हैं, एक बड़ा board, a big board hangs outside the shop. A big board hangs outside the shop. उस पर दुकान का नाम लिखा हुआ है। उस पर दुकान का नाम लिखा हुआ है। दुकान का नाम यानी कि the name of the shop, the name of the shop is written लिखा हुआ है।
उस पर ऑन इट, या फिर आप दैट का भी यूज कर सकते हैं, on that. The name of the shop is written on it. दुकान में एक बड़ी कुर्सी है, तो यहाँ पर लिखेंगे there is a big chair in the shop. There is a big chair in the shop. मैं उस कुर्सी पर बैठता हूं। तो दोस्तों यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, यहां पर लिखेंगे I sit on that chair. I sit on that chair. वहां एक बड़ी मेज है, यानी कि टेबल है, तो यहां पर लिखेंगे there is a big table there. दोस्तों इस देयर का मतलब हुआ वहां, और इसे सब्जेक्ट के रूप में लिखा गया है there is a big table there. उस टेबल पर कई चीजें रखी रहती है, तो यहां पर है कई चीजें, यानी कि there are many things, there are many things, और यहां पर रखी रहती है यानी कि kept on that table. There are many things kept on that table. Cream, shampoo, powder, foam इत्यादि रहते हैं। तो यहां पर लिखेंगे there are creams, shampoos, powder, foam etcetera. There are creams, shampoos, powder, foam etcetera. उस पर विभिन्न प्रकार की कैंचियाँ रहती है। तो यहाँ पर लिखेंगे देयर आर विभिन्न प्रकार की कैंचियाँ, वेरियस काइंड्स ऑफ सीजर्स उस पर रहती है। आप केप्ट का भी यूज कर सकते हैं, kept on it. There are various kinds of scissors kept on it. दुकान में एक बहुत बड़ा आईना है। तो यहाँ पर भी देयर से शुरू करेंगे। There is a big mirror in the shop. There is a big mirror in the shop. मैं बाल कटवाते समय उसमें देखता हूँ। तो दोस्तों बाल कटवाते समय यहाँ पर वाइल यूज करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे आई लुक इनटू इट, मैं उसमें देखता हूँ बाल कटवाते समय। While getting a haircut. I look into it while getting a haircut. मेरे पिताजी वहाँ दाढ़ी बनवाने तथा बाल कटवाने जाते हैं।
मेरे पिताजी वहाँ दाढ़ी बनवाने तथा बाल कटवाने जाते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे माय फादर, और एक वचन है, एक व्यक्ति है, यहाँ पर गोज हो जाएगा। My father goes there for shaving and a hair cut. My father goes there for shaving and a hair cut. दुकान साफ रहती है। The shop is clean. नाई बहुत विनम्र है, तो यहाँ पर लिखेंगे the barber is very polite. वह दुकान में अच्छा संगीत बजाता है। वह दुकान में अच्छा संगीत बजाता है, तो यहाँ पर लिखेंगे he plays good music in the shop. He plays good music in the shop. मैं हमेशा उसी दुकान में बाल कटवाने जाता हूँ। तो दोस्तों यह भी सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, तो यहाँ पर लिखेंगे आई ऑलवेज गो टू उसी दुकान में, द सेम शॉप, बाल कटवाने, for a hair cut. I always go to the same shop for a hair cut. नाई की दुकान पर बहुत सारे दोस्तों से हम लोग मिलते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे वी मीट मेनी फ्रेंड्स नाई की दुकान पर, एट द बार्बर शॉप। यहाँ पर आप एस ऐड कर सकते हैं यानी की के लिए, लेकिन शॉर्ट में आप बार्बर शॉप भी बोल सकते हैं। We meet many friends at the barber's shop. कभी-कभी हमें अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता है। तो यहाँ पर लिखेंगे समटाइम्स इंतजार करना पड़ता है, वी हैव टू वेट अपनी बारी का, for our turn. Sometimes we have to wait for our turn. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह लेसन आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और यदि आप एडवांस्ड English सीखना चाहते हैं तो आपको एंड स्क्रीन के रूप में प्लेलिस्ट नजर आ रहा होगा, Essay Writing या Story Writing, उस पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.